नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बिहार पुलिस दरोगा के तेरहवें नंबर के टेस्ट सीरीज पे चर्चा करेंगे। इससे पहले हम लोग एक से बारह तक की टेस्ट सीरीज पे चर्चा कर चुके हैं और ये सारी की सारी टेस्ट सीरीज हम लोग Eduteria प्रकाशन द्वारा प्रकाशित की गई BiharDaoga के लिए वॉल्यूम नंबर टू बुक से ले रहे हैं, जिसके तहत इस बुक में टोटल पंद्रह मॉडल टेस्ट सीरीज उपलब्ध करवाई गई हैं। इसके हम लोग क्रमबद्ध तरीके से एक से लेकर पंद्रह तक की टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। अभी हम लोग तेरहवीं नंबर की टेस्ट सीरीज को सॉल्व कर रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत कुल कितने देश आते हैं? तो यहाँ पर पहले का सही जवाब है सी ऑप्शन, पांच देश आते हैं। सी ऑप्शन राइट आंसर है। कौन कौन से सम्मिलित है? भारत खुद, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और पाकिस्तान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट की दूरी भूमध्य रेखा से कितनी है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, विश्व प्रसिद्ध सांगला घाटी किस राज्य में स्थित है? तो तीसरे का सही जवाब होगा बी ऑप्शन हिमाचल प्रदेश में स्थित है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। इस घाटी को बास्पा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। यह चारों ओर से पर्वतीय चोटी से घिरा हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित में से कौन कुमाऊं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है? तो चौथे का सही जवाब है D option Nanda Devi. D option सही जवाब है, जो भारत की तीसरी सर्वोच्च चोटी है। ये भारतीय राज्य उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांचवा, अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित दर्रा निम्न में से कौन सा है? तो पांचवें का सही जवाब है ए ऑप्शन बोमडीला दर्रा है। ए ऑप्शन सही जवाब है। यह दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है। ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छठवां, कोपेन की योजना के अनुसार भारत के कोरोमंडल तट को किस वर्ण संकेत द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो छठे का सही जवाब है बी ऑप्शन ए एस द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सातवां, वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार देश में सर्वाधिक वन क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर सातवें का सही जवाब है सी ऑप्शन मध्य प्रदेश में है सर्वाधिक वन। सी ऑप्शन सही जवाब है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में और तीसरे पायदान पर छत्तीसगढ़ है। अगला है क्वेश्चन नंबर आठवां, भारत में वन महोत्सव की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो इसकी शुरुआत भारत में जो है 1950 में की गई थी। ए ऑप्शन सही जवाब है। भारत में 1950 ईस्वी में अधिक वृक्ष लगाओ आंदोलन चालू किया गया, जिसका नाम आगे चलकर वन महोत्सव रखा गया। इसी कारण से ही इसकी शुरुआत 1950 से मानी जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां, ब्रह्माणी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो यहाँ पर नौवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, महानदी की सहायक नदी है। बी ऑप्शन सही जवाब है। जबकि महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ राज्य में सिहावा क्षेत्र से होता है तथा यह बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, विटीकल्चर का संबंध किसके उत्पादन को बढ़ाने से है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन, अंगूर के उत्पादन को बढ़ाने से है। सी ऑप्शन सही जवाब है। जबकि वर्मी कल्चर का संबंध केचुआ पालन से है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना का मॉडल प्रणब मुखर्जी ने तैयार किया था? तो यहाँ पर ग्यारहवें का सही जवाब है सी ऑप्शन, सातवीं पंचवर्षीय योजना का जो है मॉडल प्रणब मुखर्जी ने तैयार किया था और इस योजना का कार्यकाल जो था 1985 से 90 तक था। इस योजना का विकास लक्ष्य 5% रखा गया था, जबकि इसने 6% विकास दर को हासिल किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारहवां, ग्रामीण युवा रोजगार हेतु प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो बारहवें का सही जवाब है सी ऑप्शन, उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरहवां, भारत में मुद्रा को जारी करने और उसके विनियमन पर लागू होने वाली पद्धति को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो तेरहवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, न्यूनतम रिजर्व अनुपात कहा जाता है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह, संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण क्या है? तो चौदह का सही जवाब है ए ऑप्शन, अपर्याप्त उत्पादन क्षमता है। ए ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बैंक दर में कमी का ऋण की उपलब्धता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यहाँ पर पंद्रह का सही जवाब है ऋण बढ़ जाएगा। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह है, प्रॉमिस मी डैड पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो है जो बाइडन है, लेकिन यहाँ ऑप्शन में नहीं है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा। डी ऑप्शन राइट आंसर है और ये पुस्तक 2017 में प्रकाशित की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, तीरंदाजी निम्न में से किस देश के राष्ट्रीय खेल का नाम है? तो तीरंदाजी जो है भूटान का राष्ट्रीय खेल है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, कोर्ट निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित खेल परिसर का नाम नहीं है? तो अठारह का सही जवाब है D option polo. Tennis, kho kho, kabaddi आदि कोर्ट परिसर में खेले जाते हैं, जबकि पोलो फील्ड परिसर में खेले जाने वाला खेल है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19, फिल्म क्षेत्र में दिया जाने वाला प्रसिद्ध ऑस्कर पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो 19 का सही जवाब है सी ऑप्शन उन्नीस सौ उनतीस में इसकी शुरुआत की गई थी। सी ऑप्शन सही जवाब है। तथा ऑस्कर के लिए नामित प्रथम भारतीय फिल्म मदर इंडिया थी, जो उन्नीस सौ सत्तावन में नामित हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, मेहंदी निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक कला है? तो यहाँ पर 20 का सही जवाब है ए ऑप्शन गुजरात का लोक कला है। ए ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उनका संबंध जो है शहनाई से है। डी ऑप्शन सही है। उन्हें 2001 में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय थल सेना के पूर्वी कमांड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो 22 का सही जवाब है सी ऑप्शन कोलकाता में स्थित है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। बल बाकी भारतीय थल सेना का मुख्यालय नई दिल्ली में है तथा इसे 7 कमांडों में बांटा गया है, जिसमें पूर्वी कमांड का मुख्यालय कोलकाता में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, विश्व आदिवासी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये जो है 9 अगस्त को मनाया जाता है। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायोग का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जो है जिनेवा में है। बी ऑप्शन राइट आंसर है और इसकी स्थापना 1950 में की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, मेन रहीम रेखा किन दो देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाती है? तो यहाँ पर 25 का सही जवाब है सी ऑप्शन रूस और फिनलैंड के बीच जो है ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाती है, जबकि मैनी नॉट रेखा जर्मनी एवं फ्रांस के मध्य सीमा बनाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो 26 का सही जवाब है डी ऑप्शन, इसका आयोजन क्योटो में किया गया। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में जापान के क्योटो शहर में विश्व पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसी सम्मेलन में क्योटो प्रोटोकॉल को अपनाया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ स्थित है? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है। बी ऑप्शन सही जवाब है, जिसको समताप मंडल भी कहा जाता है। यह परत सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार कौन सा वन संवर्ग नहीं है? तो यहाँ पर 28 का सही जवाब होगा ए ऑप्शन राष्ट्रीय उद्यान। ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर सही जवाब है डी ऑप्शन, पिन वैली जो है सिक्किम में है, ये जो है सुमेलित नहीं है, जबकि पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान जो है हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नकरणीय है? तो यहाँ पर तीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, रबड़ है। वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं उन्हें ही जैव निम्नकरणीय कहा जाता है। इस प्रकार से रबर ऐसा उत्पाद है। ये ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस, किस वेद की रचनाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होर्त कहा जाता है? तो यहाँ पर इकतीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, ऋग्वेद को पढ़ने वाले को होर्त कहा जाता है। डी ऑप्शन सही जवाब है। ऋग्वेद में दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त तथा दस हज़ार चार सौ बासठ रचनाएं हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, निम्नलिखित में से कौन वेदांग नहीं है? तो यहाँ पर बत्तीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, ज्ञान जो है वेदांग नहीं है, सी ऑप्शन सही जवाब है। बाकी बात करें वेदांगों की कुल संख्या होती है छः, जिसमें शिक्षा, व्याकरण, ज्योतिष, निरुक्त, कल्प और छंद सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, फाहियान ने किस प्रदेश की जनता को सुखी एवं समृद्ध बताया था? तो तैंतीस का सही जवाब क्या है? बी ऑप्शन, मध्य प्रदेश की जनता को बताया था। बी ऑप्शन सही जवाब है। चीनी यात्री फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। इसने ही विवरण में मध्य प्रदेश की जनता को सुखी एवं समृद्ध बताया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित दर्शन तथा उनके प्रवर्तक में कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है गलत है, क्योंकि उत्तर मीमांसा जो है जैमिनी नहीं होगा, यहाँ पे बादरायण होगा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, सोलह महाजनपदों में कंबोज महाजनपद की राजधानी कहाँ है? तो पैंतीस का सही जवाब है सी ऑप्शन हाटक है। सी ऑप्शन सही जवाब है। इसकी जानकारी हमें अंगुत्तर निकाय में मिलती है। कंबोज महाजनपद की राजधानी हाटक थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, तुर्कान चेहलगानी का विनाश किस शासक ने किया था? तो छत्तीस का सही जवाब है बी ऑप्शन बलबन ने किया था। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, प्रसिद्ध यात्री निकोलो कोंटी किसके शासनकाल में विजयनगर की यात्रा पर आया था? तो सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि प्रसिद्ध विदेशी यात्री निकोलो कोंटी ने देवराय प्रथम के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी, इसलिए यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अकबर ने अपनी राजधानी को आगरा से फतेहपुर सीकरी किस वर्ष स्थानांतरित किया था? तो अड़तीस का सही जवाब क्या होगा? तो अड़तीस का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, पंद्रह सौ इकहत्तर में उन्होंने की थी आगरा से फतेहपुर सीकरी।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, झलकी की संधि निम्नलिखित में से किनके मध्य हुई थी? तो यहाँ पर सही जवाब है उनतालीस का ए ऑप्शन निजाम एवं बालाजी बाजीराव के मध्य हुई थी और झलकी की संधि हैदराबाद के निजाम एवं बालाजी बाजीराव के मध्य सत्रह सौ बावन में हुई थी। इस संधि के बाद ही पेशवा की सेना में गैर मराठों की भर्ती प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस, चार्ल्स मेटकॉफ तथा रणजीत सिंह के मध्य अमृतसर की संधि किस वर्ष हुई थी? तो यहाँ पर सही जवाब है अठारह सौ नौ में हुई थी। बी ऑप्शन सही जवाब है। रणजीत सिंह सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर का शासक बना था तथा इन्होंने अपने सूबे को चार भागों में बांट दिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को किसने पूर्णतः सिपाही विद्रोह कहा था? तो यहाँ पर इकतालीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, लॉरेंस एवं सीले ने इसको सिपाही विद्रोह कहा था। दस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मेरठ से इस क्रांति की शुरुआत हुई थी और इस क्रांति के बारे में विभिन्न विभिन्न लोगों की अलग-अलग मत हैं, जिसमें लॉरेंस एवं सीले ने इस क्रांति को पूर्णतः सिपाही विद्रोह कहा था, जबकि बी डी सावरकर ने इसे भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, फराइजी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो यहाँ पर बयालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, शरीयतुल्ला मियाँ ने किया था। बी ऑप्शन राइट आंसर है। फराइजी आंदोलन कब हुआ था? तो अठारह सौ अड़तीस से अड़तालीस के मध्य। कहाँ चला था? बंगाल में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, किस गवर्नर जनरल ने सिविल सेवा में प्रवेश की आयु को उन्नीस वर्ष से बढ़ाकर इक्कीस वर्ष कर दिया था? तो यहाँ पर तैंतालीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, लॉर्ड रिपन ने। इनका कार्यकाल था अठारह सौ अस्सी से चौरासी के मध्य। ये भारत के गवर्नर जनरल रहे और इसने ही सिविल सेवा में प्रवेश की आयु को उन्नीस से बढ़ाकर इक्कीस वर्ष कर दिया था। रिपन के समय ही भारत में उन्नीस सौ इक्यासी से नियमित जनगणना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चवालीस, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल में कितने सदस्य क्रमशः प्रस्तावक एवं अनुमोदक होते हैं? तो चवालीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, पचास एवं पचास, और इसका उल्लेख जो है अनुच्छेद चौवन में किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, जनसंख्या नियंत्रण निम्न में से किस सूची का विषय है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन, समवर्ती सूची का विषय है। सी ऑप्शन सही जवाब है। वर्तमान समय में समवर्ती सूची में बावन विषय हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, परिसीमन आयोग दो हज़ार दो के अनुसार अनुसूचित जातियों के लिए लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर सही जवाब है आरक्षित सीटों की संख्या जो है चौरासी है। तो इस प्रकार से यहाँ पे सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, जबकि अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या सैंतालीस है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, प्राकलन समिति की सदस्यों की कालावधि क्या होती है? तो सैंतालीस का सही जवाब है मई अप्रैल होती है। बी ऑप्शन सही जवाब है। और इनका कार्यकाल एक वर्ष का होता है, जिनकी कालावधि एक मई से तीस अप्रैल तक होती है। इस समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं तथा राज्यसभा के सदस्यों को इसमें शामिल नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव को कब प्रस्तुत किया था? तो यहाँ पर अड़तालीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, तेरह दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया था और जिसे 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार कर लिया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री निम्न में से कौन थे? आर के षणमुगम शेट्टी थे। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, विधि निर्माण की प्रक्रिया भारतीय संविधान में किस देश के संविधान से ली गई है? तो पचास का सही जवाब है डी ऑप्शन, ब्रिटेन से ली गई है। डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना है? तो यहाँ पर इक्यावन का सही जवाब है बी ऑप्शन, बेरुबाड़ी वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना है। और परंतु केशवानंद भारती बनाम केरलवाद जो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, उसमें जो है सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि प्रस्तावना संविधान का अंग है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यहाँ पर बावन का सही जवाब है बी ऑप्शन, अनुच्छेद उनतीस में वर्णित है, जिसके अंतर्गत अल्पसंख्यक समुदाय अपनी संस्कृति एवं भाषा को सुरक्षित रख सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरपन, अभी तक कितने अमेरिकी राष्ट्रपति ने भारतीय संसद को संबोधित किया है? तो यहाँ पर तिरपन का सही जवाब है सी ऑप्शन, चार अमेरिकी राष्ट्रपतियों ने भारतीय संसद को संबोधित किया है, जिसमें डी डी आइजनहावर जिन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में किया था, और दूसरे हैं जिमी कार्टर जिन्होंने 1978 में किया था, और तीसरे हैं बिल क्लिंटन जिन्होंने 2000 में किया था, और चौथे हैं बराक ओबामा जिन्होंने 2010 में जो है भारतीय संसद को संबोधित किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो यहाँ पर चौवन का सही जवाब है डी ऑप्शन, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार जो है आ, विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है। डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, केंद्र तथा राज्यों के मध्य वित्त का विभाजन निम्न में से किसकी संतुतियों के आधार पर किया जाता है? तो यहाँ पर सही जवाब है बी ऑप्शन, वित्त आयोग के जो है संतुतियों के आधार पर किया जाता है। इसका उल्लेख जो है अनुच्छेद 280 में वर्णित है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रकाश संश्लेषण के दौरान अपचयित होता है? तो यहाँ पर छप्पन का सही जवाब है CO2 होता है, यानी oxygen. C option right answer है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया एक ऑक्सीकरण एवं अपचयन की अभिक्रिया है। CO2 में अपचयन से ग्लूकोज का निर्माण हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, नाइट्रोजन द्वारा बनने वाले विभिन्न ऑक्साइड की संख्या कितनी होती है? तो सत्तावन का सही जवाब है सी ऑप्शन पाँच होती है। कौन कौन सी? N O two, N O, N two O three, N O two और N two O five. Next है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, सार्वजनिक मूत्रालय सार्वजनिक मूत्रालय से गंध किस गैस के प्रभाव के कारण आता है? तो अट्ठावन का सही जवाब है सी ऑप्शन अमोनिया के कारण आता है। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ, निम्न में से कौन प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है? तो उनसठ का सही जवाब है सी ऑप्शन मीथेन। प्राकृतिक गैस के मुख्य संगठन में मीथेन 70 से 90 प्रतिशत के बीच होती है, जबकि प्रोपेन 0 से 10 प्रतिशत एवं CO2 0 से 8 प्रतिशत के मध्य होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर साठ, गति के नियम को निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया था? तो साठ का सही जवाब है ए ऑप्शन न्यूटन ने किया था। आइजैक न्यूटन ने सोलह में गति के तीन नियमों को प्रतिपादित किया था। इन नियमों की चर्चा न्यूटन ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकसठ, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा की इकाई नहीं है? तो इकसठ का सही जवाब है डी ऑप्शन वाट जो है ऊष्मा की इकाई नहीं है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जो पदार्थों के मध्य तापांतर को व्यक्त करती है। ऊष्मा एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होती रहती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बासठ, ध्वनि तरंगों का नहीं होता है। तो क्या नहीं होता है ध्वनि तरंगों का? ध्रुवण नहीं होता है। डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, एक सुरंग में 100 वाट क्षमता वाले पांच लगातार बल्ब 20 घंटे तक जलाए जाते हैं, कुल विद्युत लागत कितनी होगी इसकी? तो इसकी विद्युत लागत जो है कितनी होगी? 10 यूनिट होगी। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, लोहे पर जंग लगने से उसके भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो यहाँ पर सही जवाब है बी ऑप्शन, उसका भार बढ़ जाता है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। F E two O three plus X H two O, तो इस अभिक्रिया से क्या बनेगा? F E two O three dot X H two O, तो ये जो है भार बढ़ गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, कोशिका में सर्वाधिक पाए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो पैंसठ का सही जवाब है डी ऑप्शन प्रोटीन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छाछठ, निम्न में से सूत्र विभाजन की सबसे लंबी स्टेज कौन सी है? तो यहाँ पर छाछठ का सही जवाब है ए ऑप्शन प्रोफेज है। ए ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सड़सठ, सूत्री विभाजन के चरण का नाम बताइए जिसके दौरान विभाजित सेल के गुणसूत्र मध्य रेखा पर स्थित होते हैं। तो यहाँ पर सड़सठ का सही जवाब है सी ऑप्शन, मेटाफेज कहते हैं उसे। सी ऑप्शन राइट आंसर है। कोशिका विभाजन की सर्वप्रथम खोज विरचाउ ने 1855 ईस्वी में की थी, जो दो प्रकार की होती है, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, ग्लाइकोजन का संग्रह शरीर के किस अंग में होता है? तो अड़सठ का सही जवाब है सी ऑप्शन, यकृत और पेशियों में होता है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, शरीर के लिए एंजाइम बहुत आवश्यक है क्योंकि जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक हैं, इसलिए ये आवश्यक है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं, लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं हो सकते। एंजाइम शरीर के लिए अति आवश्यक है, जो रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, पाचन तंत्र के किस भाग में प्रोटीन्स का अमीनो अम्लों में निम्नीकरण होता है? नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, पाचन तंत्र के किस भाग में प्रोटीन्स का अमीनो अम्लों में निम्नीकरण होता है? तो सत्तर का सही जवाब है ए ऑप्शन, छोटी आंत में। ए ऑप्शन राइट आंसर है। छोटी आंत में अमीनो अम्ल का डिग्रेशन होता है। छोटी आंत में स्रावित एंजाइम इरेप्सिन प्रोटीन को पेप्टोन्स एवं पॉलीपेप्टाइड को एमिनो अम्ल में परिवर्तित करता है। छोटी आंत की लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई जो है बाईस फीट की होती है, यानी सात मीटर की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, कार्बोहाइड्रेट के पाचन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो यहाँ पर इकहत्तर का सही जवाब क्या होगा? सी ऑप्शन मोनोसैकेराइड होता है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद मोनोसैकेराइड होता है। इसमें एकल पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटन इकाई होती है। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला मोनोसैकेराइड कार्बन युक्त शर्करा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, यूरिया का निर्माण शरीर के किस अंग में होता है? तो यहाँ पर बहत्तर का सही जवाब है बी ऑप्शन, यकृत में होता है। बी ऑप्शन सही जवाब है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसका वजन जो है सौ ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम के आसपास होता है। यकृत प्रोटीन की अधिकतम मात्रा को कार्बोहाइड्रेट में बदल देता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, अग्नाशय से निकलने वाले रस में कौन-कौन सा एंजाइम होता है? तो तिहत्तर का सही जवाब है, तिहत्तर का सही जवाब है ट्रिप्सिन होता है, एमाइलेज होता है और लाइपेज होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब होगा क्योंकि तीनों ही दे रखे हैं, एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज तीनों ही दे रखे हैं, इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा क्योंकि तीनों एक साथ सही नहीं हो सकते हैं।
अगला है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, सार ग्रंथों से कौन सा एंजाइम स्रावित होता है? तो यहाँ पर टायलिन जो है स्रावित होता है, बी ऑप्शन राइट आंसर है। सार में लगभग अट्ठानवे प्रतिशत जल एवं दो प्रतिशत एंजाइम होता है। मनुष्य में तीन जोड़ी सार ग्रंथियां पाई जाती हैं। स्रावित एंजाइम पाचन में सहायक होती हैं। रोटी चबाने से मीठी लगती है, इसका कारण टायलिन एंजाइम ही होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर, विद्युत मंत्रालय की प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार भारत ने 2030 तक कितने गीगावाट तक अक्षय ऊर्जा क्षमता उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो यहाँ पर सही जवाब है डी ऑप्शन 450 गीगावाट का लक्ष्य रखा है, डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, हाल ही में भारत की पहली श्रमिक आंदोलन संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो ये जो है केरला में स्थापित की जाएगी, सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, लौह अयस्क नीति 2021 की घोषणा किस मंत्रालय ने की है? तो इसकी घोषणा जो है रेलवे मंत्रालय ने किया है, डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, अक्टूबर 2020 को जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार हाल ही में कौन सा राज्य प्रत्येक ग्रामीण घर में नल कनेक्शन उपलब्ध करवाने वाला देश का पहला हर घर जल राज्य बन गया है? तो यहाँ पर अठहत्तर का सही जवाब क्या होगा? बी ऑप्शन गोवा बन गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79, केंद्र सरकार ने किसी देश का नया मुख्य सांख्यिकीविद नियुक्त किया है? तो यहाँ पर सही जवाब है डी ऑप्शन जीपी सामंत को जो है मुख्य सांख्यिकीविद नियुक्त किया है केंद्र सरकार ने। इससे पूर्व उन्हें आरबीआई में सांख्यिकी और सूचना प्रबंधन विभाग में सलाहकार के रूप में नियुक्त किया जा चुका है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, अंग्रेजी भाषा के लिए अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर सही जवाब है बी ऑप्शन अरुंधति सुब्रमण्यम को सम्मानित किया गया है, बी ऑप्शन राइट आंसर है। उनकी पुस्तक when God is a traveller के लिए उन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यासी, जनवरी 2021 में किस राज्य सरकार ने किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की है? तो इक्यासी का सही जवाब है सी ऑप्शन उत्तर प्रदेश सरकार ने इसकी शुरुआत की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयासी, पुस्तक द खालिस्तान कॉन्स्पिरेसी के लेखक कौन है? तो बयासी का सही जवाब है A option G B S Sidhu हैं इसके राइटर, ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरासी, संयुक्त राष्ट्र निर्वाहनी विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान क्या है? तो इसमें भारत का स्थान एक सौ उनतालीसवां है, सी ऑप्शन सही जवाब है, जबकि गत वर्ष भारत इस सूची में एक सौ चौवालीसवें स्थान पर था।
अगला है क्वेश्चन नंबर चौरासी, हाल ही में विश्व के सबसे ऊंचे पर्वत माउंट एवरेस्ट के शिखर पर ऑक्सीजन सिलेंडर के बिना चढ़ने वाले नेपाल के प्रसिद्ध पर्वतारोही अंग रीता शेरपा का निधन हो गया। उन्होंने बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के कितनी बार इस पर्वत के शिखर पर चढ़ाई की है? तो चौरासी का यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन दस बार उन्होंने इसकी चढ़ाई की है। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ छियानवे के बीच ऑक्सीजन सिलेंडर के बिना विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट शिखर, जिसकी ऊंचाई 8850 मीटर है, पर 10 बार सफलतापूर्वक चढ़ाई की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, हाल ही में एशिया के सबसे बड़े कैटल पार्क का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो यहाँ पर पिचासी का सही जवाब है डी ऑप्शन तमिलनाडु में किया गया, डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासी, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो छियासी का सही जवाब है बी ऑप्शन नोवाक जोकोविच ने जीता है, बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तासी, किस फिल्म को चौदहवें एशियाई फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो सत्तासी का सही जवाब है ए ऑप्शन पैरासाइट को ये प्रदान किया गया है, ए ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा धरणी पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? तो अट्ठासी का सही जवाब है ए ऑप्शन, इसकी शुरुआत तेलंगाना सरकार ने किया है, ए ऑप्शन सही जवाब है। और इसका उद्देश्य राज्य में भूमि और संपत्ति के पंजीकरण हेतु पारदर्शिता सुनिश्चित करना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 89, देश का पहला कोरोना मुक्त घोषित होने वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो यहाँ पर 89 का राइट आंसर है बी ऑप्शन अंडमान निकोबार द्वीप समूह बना है, बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90, हाल ही में किसने तेलंगाना उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण किया है? तो यहाँ पर 90 का सही जवाब है सी ऑप्शन न्यायमूर्ति हिमा कोहली बनी है तेलंगाना उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, हाल ही में किस देश ने महिला नागरिकों को सेना में प्रवेश की अनुमति दी है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन सऊदी अरब ने यह अनुमति प्रदान की है, सी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बानवे, हाल ही में किस देश द्वारा भारी वजन ले जाने में सक्षम अंगारा ए फाइव रॉकेट का सफल परीक्षण किया गया है? तो ये जो है रूस द्वारा किया गया है, बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरानवे, किन देशों की नौसेनाओं के मध्य संयुक्त द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सिम्बेक्स 2020 का आयोजन किया गया? तो ये आयो, तो ये आयोजन जो है भारत और सिंगापुर के मध्य किया गया। सी ऑप्शन सही जवाब है। और ये लगातार उन्नीस सौ चौरानवे से चला आ रहा है, प्रतिवर्ष जो है किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरानवे, मिशन भागीरथ के ब्रांड नाम से पैकेज्ड पेयजल किस राज्य द्वारा लॉन्च किया गया है? तो चौरानवे का सही जवाब है सी ऑप्शन, ये जो है तेलंगाना सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचानवे, किस देश ने पहली एशियाई ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप की पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो पिचानवे का सही जवाब है ए ऑप्शन, भारत ने प्राप्त किया है, जिसमें भारत ने 11 पदक, जिसमें चार स्वर्ण, दो रजत और पाँच कांस्य पदक जीते हैं, जिसके तहत भारत शीर्ष पायदान पर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियानवे, इकतीसवें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर छियानवे का सही जवाब है सी ऑप्शन, प्रोफेसर शरद पगारे को सम्मानित किया गया। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2021 का थीम क्या था? तो इसका थीम था forest restoration path to recovery and wellbeing. तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही जवाब है। ये कब मनाया गया? 21 मार्च को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, भारत की पहली चेस एकेडमी किस राज्य में स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन, उड़ीसा में स्थापित की जाएगी। सी ऑप्शन सही जवाब है और इसके अध्यक्ष जो है डॉक्टर संजय कपूर होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, हाल ही में स्लोवाकिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो निन्यानवे का सही जवाब है ए ऑप्शन, एडवर्ड हेगर को नियुक्त किया गया है। ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सौ, बजट 2021 की घोषणा के अनुसार कोविड वैक्सीन के लिए कितनी धनराशि आवंटित की गई है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन, पैंतीस हजार करोड़ रुपए जो है आवंटित किए गए हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। इसी के साथ ही Eduteria प्रकाशन द्वारा प्रकाशित की गई BiharDaroga बुक का वॉल्यूम नंबर टू का प्रैक्टिस सेट नंबर तेरहवां यहाँ पे कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।